नमस्कार, आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस में और मैं हूं आपके साथ चैताली पाटिल। रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और इस वक्त की बड़ी खबर लखनऊ से, जहां एक सितंबर से BJP का सदस्यता अभियान होगा। BJP सदस्यता अभियान को लेकर कल कार्यशाला होगी। राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े और सीएम योगी मौजूद रहेंगे। प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, डिप्टी सीएम केशव प्रसाद केशव प्रसाद मौर्य होंगे शामिल। साथ ही हजारों की संख्या में पार्टी पदाधिकारी, जनप्रतिनिधि आएंगे। कार्यशाला में एक हजार से लोगों की भीड़ जुटाई जाएगी। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनऊ से, जहां कार्यशाला में एक हजार लोगों की भीड़ जुटाई जाएगी। बता दें कि इस कार्यशाला में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल होंगे। साथ ही साथ प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, डिप्टी सीएम केशव मौर्य भी इसमें शामिल होंगे। कार्यशाला में एक हजार से ज्यादा कार्यकर्ताओं के शामिल होने का अनुमान जताया जा रहा है। एक सितंबर से BJP का सदस्यता अभियान शुरू होगा। BJP सदस्यता अभियान को लेकर कल कार्यशाला होगी। राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े और सीएम योगी आदित्यनाथ मौजूद रहेंगे। वहीं इस पर अधिक चर्चा के लिए हमारे साथ लखनऊ से संवाददाता पवन सिंह जुड़ गए हैं। पवन, BJP का सदस्यता अभियान शुरू होने जा रहा है, इसको लेकर क्या कुछ जानकारी?
जी बिल्कुल चैताली, कल से यहाँ पर एक कार्यशाला आयोजित हो रही है जिसको लेकर के राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े उसमें मुख्य रूप से शामिल होंगे और उसके अलावा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, दोनों डिप्टी सीएम, संगठन महामंत्री धर्मपाल जी और करीब एक हजार से ज़्यादा नेता और कार्यकर्ता इसमें शामिल होंगे। और इस अभियान की जो मुख्य कार्य है वो एक तारीख से सदस्यता अभियान चलाया जाएगा, जिसमें बहुत सारे लोग जो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य बनना चाहते हैं या सदस्य नहीं है उनको जोड़ा जाएगा। कुल मिलाकर सबसे बड़ी बात है कि दो हज़ार चौबीस का जो पार्लियामेंट्री चुनाव हुआ है, इस चुनाव के बाद उत्तर प्रदेश का जो परिणाम आया है उस परिणाम को लेकर पार्टी का शीर्ष नेतृत्व तो काफी चिंतित है। वो हर उस बात को लेकर के ध्यान में रख रहा है कि कहां से कार्यकर्ता पार्टी और संगठन से रुष्ट हुए हैं, जिसके कारण से जो दो हज़ार चौबीस का जो चुनाव हुआ है इसमें भारतीय जनता पार्टी को इतनी कम सीटें आई हैं। क्योंकि यहाँ पर मिशन अस्सी का जो उसका नारा था भारतीय जनता पार्टी का, उसमें आधे पे भी स्थिति बन नहीं पाई। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी अब संगठन और सरकार के समन्वय से बहुत सारे ऐसे अभियान हैं जिसको चलाकर जनता, कार्यकर्ता और घरों तक पहुंचकर अपनी बात को पहुंचाएगी, क्योंकि केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार की बहुत सारी योजनाएं हैं जिसको धरातल पर उतारा गया था और उसी के भरोसे सरकार दो हज़ार चौबीस का पार्लियामेंट्री चुनाव लड़ रही थी। लेकिन उत्तर प्रदेश में जिस तरह से शिकस्त मिली है भारतीय जनता पार्टी को, वह काफी बिल्कुल परेशान कर देने वाला था, जिसको लेकर के उत्तर प्रदेश के शीर्ष नेता और पार्टी के दिल्ली हाईकमान के सभी लोग इस मामले को लेकर के चिंतित थे, जिसमें अब नए अभियान की शुरुआत करेंगे। अभी तक सदस्यता अभियान रुका हुआ था, लेकिन अब फिर से उसकी कल एक कार्यशाला आयोजित की जा रही है। इस कार्यशाला में पूरी तरह मंत्रणा होगा, मंथन होगा। इसके बाद एक तारीख से यह सदस्यता अभियान चलाया जाएगा। चैताली,
जी पवन, ये अभियान से पहले जो कार्यशाला होने वाली है उसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल होंगे, राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े भी रहेंगे। तो क्या कुछ जो है, किन मुद्दों पर चर्चा होगी और साथ ही साथ किस तरीके से तैयारी BJP ने कर ली है?
देखिए, इस कार्यशाला में सबसे बड़ी बात है कि उत्तर प्रदेश की जो सीटें हारी हुई हैं उसको लेकर के बड़ी चर्चा होगी। इसके बाद आने वाले समय में यहाँ दस विधानसभा के दस उपचुनाव होने हैं, जिसको लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ काफी चिंतित है। उसमें करीब तीस मंत्रियों की ड्यूटी लगा चुके हैं। उसको लेकर के भी गहन चर्चा होगी कि किस तरह से हम उन दसों सीटों में किस तरह से अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर सकें, वहां जीत हासिल कर सकें। और इसके अलावा जो पार्टी के नेता हैं, बहुत सारे ऐसे नेता हैं जिनकी इंटरनल रिपोर्ट आई है जो बागी हुए थे, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और नेता के रूप में शामिल थे, लेकिन इसके बावजूद भी विपक्षी पार्टियों का उन्होंने सहयोग किया है, ऐसी जानकारी है हाई कमान को। और चुनाव के बाद करीब चालीस टीमें बनाकर पूरे प्रदेश में भेजी गई थी कि किन का, कारणों से भारतीय जनता पार्टी के जो वोट प्रतिशत घटा है या यहाँ पे जो पार्टी के जितने भी नेता लड़ रहे थे उसमें हार का सामना किया है। उन सभी मुद्दों को देख करके यहाँ से हाई कमान तक जब भी इस मीटिंग और बैठक होती है तो इसमें या मुख्य मुद्दों में यह शामिल होता है और इसको चर्चा में लाया जाता है कि आगे हम कौन सी रणनीति अपनाएं जिसको लेकर के कि जो पार्टी के कार्यकर्ता या आम जनता, आम वोटर, मतदाता जो नाराज है उसको कैसे अपने पाले में किया जाए, उन सभी मुद्दों मुद्दों को लेकर के गहन चर्चा होगी। चैताली,
जी पवन, जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में BJP की कुछ सीटें जो जाती हुई नजर आई थी, अब जो उपचुनाव होना है उसको लेकर BJP किस तरीके से तैयार है, क्योंकि लगातार मुख्यमंत्री भी इस पर नजर बनाए हुए हैं।
देखिए, उपचुनाव में मुख्यमंत्री खुद कमान संभाल रखे हैं। कुछ ऐसी सीटें हैं जिसमें पूरी तरह से कड़ी टक्कर है मुख्य विपक्षी समाजवादी पार्टी का।
ऐसे में मुख्यमंत्री ने पूरी तरह से उसको चैलेंज लिया है और एक एक सीट पे दो से तीन मंत्रियों को ड्यूटी लगाई गई है कि उन सीटों पर जा करके बारीकी से जमीन तक उसका आकलन करें, क्या कमियां हैं, किस तरह से उसमें हम अपने को पेश करें, किस तरह से हमको काम करें।
जी
और मुख्यमंत्री ने मीटिंग के तहत इन लोगों को निर्देश भी दिया है कि अगर कहीं कोई समस्या आती है, कोई दिक्कत आती है अधिकारी से लेवल पे या नेताओं के लेवल की या कार्यकर्ता असंतुष्ट है, तो वो डायरेक्ट उनसे बात करें और वो डायरेक्ट इस बात के लिए उपलब्ध रहेंगे। इससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूरे प्रदेश के अट्ठारह मंडल के नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग किया है और हर दिन कहीं न कहीं जब दौरा होता है तो उस दौरे में, उस समीक्षा बैठक में सभी नेताओं से फीडबैक लेते हैं और जो कमियां हैं उसको सुधारने का लगातार प्रयास कर रहे हैं। चैताली।
जी शुक्रिया पवन, तमाम जानकारी के लिए आप हमें अपडेट देते रहिएगा। बता दें कि राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े और सी एम योगी आदित्यनाथ कार्यशाला की बैठक में शामिल होंगे। डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य भी शामिल होंगे। कार्यशाला में एक हजार लोगों की भीड़ जुटाई जाएगी।